आप सभी त्रशकों का फिर से स्वागत है एविल एनिगमा में आज की इस वीडियो में हम बताएंगे कुछ मून के फैक्ट्स तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं सबसे पहले मून की जेनरल इंफर्मेशन जान लेते हैं मून का डायमेटर है 3475 किलोमेटर मास है इतना प्रिथवी से 384400 किलोमेटर दूर है और एक और्बिट पूरा करने में 27.3 दिन लग जाते हैं चांद की सतय का तापमान माइनस 233 से 123 डिगरी सेलसियस में रहता है और ग्रिविटी प्रिथवी से 83.3% कम है आप सबने चांद की कैमरा से ली हुई क्लोज अप फोटोस तो देखी होंगी उसमें हमेशा चांद की एक ही साइड दिखाई देती है हम चांद की दूसरी साइड नहीं देख सकते जिसको far side of the moon कहा जाता है ऐसा इसलिए क्योंकि moon अपने एकसेस पे घुमने में उतना ही टाइम लगाता है जितना प्रिथवी का एक चक्कर काटने में जिसकी वज़ाए से हमेशा चांद की एक ही साइड प्रिथवी से दिखती है उस far side की photo सबसे पहले Soviet lunar program के Luna One spacecraft ने 1969 में ली थी और दस साल बाद अमेरिका के Apollo 11 मिशन में पहली बार इंसान ने चांद पर कदम रखा था चांद हर साल करीब 3.8 cm प्रिथवी से दूर जाते जा रहा है और अर्बो सालों बाद ये प्रिथवी का एक चक्कर काटने में 47 दिन लगाएगा चांद पर सिर्फ 12 लोगों ने कदम रखा है और वो सारे अमेरिकन्स हैं 1950 में अमेरिका ने चांद पर न्यूक्लियर बम फोड़ने का सीक्रेट मिशन बनाया था जिसको नाम दिया गया प्रोजेक्ट A-119 अमेरिका सौवेट उनियन को अपनी ताकत दिखाना चाता था कि वो भी स्पेस रेस में पीछे नहीं है लेकिन ये मिशन कभी नहीं हुआ और सरकार आज तक इस प्रोजेक्ट को मानने से इंकार करती है चांद जिस रंग का हमको दिखता है वो वैसा नहीं है असल में चांद की सतय का रंग काफी काला है लेकिन सूरज के कारण ब्राइट होकर हमें सफेद या पिला ही दिखता है चांद का कोई एटमोस्फेर नहीं है और उसकी मिट्टी अर्बो सालों से सोलर रडियेशन में तबते जा रही है उस मिट्टी में भारी मातरा में हीलियम 3 है जो प्रिथवी पर नहीं है उस हीलियम 3 के जरिये न्यूक्लियर फ्यूजन करा जा सकता है सिर्श 40 टन से इतनी एनरजी बन सकती है जितनी पूरा अमेरिका साल भर में बिजली में यूज़ करता है मून की मिट्टी जो अपोलो मिशन्स के अस्ट्रोनोट्स लाए थे वे काफी ड्राय थी और कोई पानी नहीं था लेकिन जंदरियान वन के जरीए ये कन्फर्म हो गया था कि मून के पोल्स पर बर्फ है चांद पर कोई हवा नहीं है इसलिए एस्ट्रोनोट्स के फुट्प्रिंट्स मशीन्स और फ्लैग्स अभी तक वाँ पर करार हैं जैसे 50 साल पहले थे लेकिन जो फ्लैग्स हैं उनका यूवी रेज की वज़ा से कलर इवैपोरेट हो गया और अब वह सिर्फ सफेद दिखते हैं अब ग्यारवे बोनस फैक्ट के लिए हम अपोलो 11 मून लेंडिंग के बारे में बताएंगे नील अम्स्ट्रोंग और बज अल्डरिन की मून लेंडिंग के बाद उनके पास बस 16 सेकंड का फ्यूल बचा हुआ था अगर वो लेंडिंग में कुछ समय और लगा लेते तो स्पेसक्राफ्ट चांद पर ही क्रैश हो जाता और दोनों एस्ट्रोनोट्स की मृत्यू हो जाती अच्छा हुआ कि उन्होंने कोई टाइम वेस्ट नहीं करा और आप भी बिना टाइम वेस्ट करें सब्सक्राइब बटन दबाएं और आगे आने वले वीडियोस का मज़ा लें